क्या आप iPhone में whatsapp download करना चाहते हैं या इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप आसानी से कैसे iPhone में whatsapp को डाउनलोड कर सकते हो या इंस्टॉल कर सकते हो। सो इस वीडियो को पूरा देखिए। iPhone में whatsapp इंस्टॉल करने के लिए आपको अपने iPhone में ऐप स्टोर को ओपन करना है। चलिए मैं ओपन करता हूं, आपको भी ओपन करना है। ओपन करने के बाद नीचे में दिख रहा होगा सर्च का आइकन होगा और यहाँ लिखा है सर्च। आपको यहाँ सर्च बार पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं ऊपर में सर्च बार नज़र आ रहा होगा, आपको यहाँ क्लिक करके उस ऐप को आप यहाँ सर्च करेंगे जो आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। जैसे कि इस वीडियो में whatsapp इंस्टॉल करने का तरीका बताऊंगा। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, whatsapp सर्च करता हूँ। इस तरह एंटर करने के बाद आपको यहाँ सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने आ जाएंगे whatsapp ऐप, आप यहाँ देख लेंगे जो कि आपको नज़र आ रहा होगा whatsapp ऐप है। मैं आपको बता दूं यहाँ पर एक आइकन दिख रहा होगा इंस्टॉल करने का बटन है। कभी कभार क्या होता है, अगर आप पहली बार इंस्टॉल करने आते हैं iPhone में ऐप स्टोर से whatsapp ऐप को, तो आपको यहाँ पर ऊपर में दिख रहा होगा एक नाम होगा गेट नाम का ऑप्शन। आप यहाँ गेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे ना तो आपको एक बटन मिलेगा जो किस तरह के आएगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने पर यहाँ दिख रहा होगा नीचे में आ जाता है, कहता है कंफर्म विथ साइड बटन, यानी पावर बटन को प्रेस करने के लिए कहा जाता है। डबल क्लिक टू इंस्टॉल आपको यहाँ पर इस तरह से दिखा दिया जाएगा। अगर गेट का ऑप्शन दिखाए तो, अगर नहीं दिखाए तो आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। एक बार आप यहाँ क्लिक करते हैं इंस्टॉल होना चालू हो जाएगा। अगर whatsapp का सामने गेट का ऑप्शन आए तो आप यहाँ गेट पर क्लिक करने के बाद पावर बटन को दो बार दबाएंगे, इसके बाद आपका ऐप इंस्टॉल हो जाएगा, यानी whatsapp इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ देखिए इंस्टॉल हो रहा है, मैं यहाँ पर वेट करता हूँ। इस तरह इंस्टॉल हो जाने के बाद आप ओपन वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो आपका ऐप ओपन हो जाता है। फिलहाल मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, क्लोज करके दिखाता हूँ। आपको यहाँ दिख रहा होगा यहाँ whatsapp ऐप इंस्टॉल हो चुका है, आप यहाँ देख सकते हैं। इस तरह आप आसानी से whatsapp ऐप को iPhone में इंस्टॉल कर सकते हो बड़ी आसानी से। अगर आप ओपन करके लॉगिन करना चाहते हैं आप अपने अकाउंट को, तो आप यहाँ एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके आप प्रोसेस को पूरा करके आप अपने अकाउंट को लॉगिन भी कर सकते हो। अगर आप देखना चाहते हैं इस तरह के वीडियो कैसे iPhone में whatsapp को इंस्टॉल करके लॉगिन करते हैं, तो अगले वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। इस वीडियो के एंड में आपको वो वीडियो मिल जाएगी। इस वीडियो में इतना ही, चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।